करनाल के सेक्टर छे हाइवे पर एक एम्बूलेंस और कार में टकर हो गई हाथसे में कार का अगला हिस्सा शती ग्रस हो गया बता जा रहा है कि एम्बूलेंस ने रोंग साइड से आते हुए अमरिच सर से दिल्ली जा रही कार को टकर मार दी जिसमें कार शती ग्रस हो गई हलाकि इस दूर घटना से किसी के हताहत होने की खबर नहीं है परंतु कार के मालिक ने बताया कि एम्बूलेंस चालक रोंग साइड से एम्बूलेंस को लेकर आ रहा था और हमारी गाड़ी जो अमरिच सर से दिल्ली जा रही थी उससे टकरा गई यहां ये भी बता दे कि इस हाथसे से भीड जमा हो गई और पुलिस द्वाला मौके पर पहुँचकर मामले का संग्यान लिया गया क्रेन को बुला कर गारी को हाईवे से हटाया गया उसके बाद आवा गमन सुचारू रूप से चल सका कार के ड्राइवर ने बताया कि एम्बुलिंस के ड्राइवर की लापर वाही से ये हाथसा हुआ है उन्होंने कारा कि एम्बुलिंस का ड्राइवर नशे का आदी लग रहा है जो मरीज के साथ साथ अन्य वाहन चालकों के लिए भी खत्रा बन सकता है जाम के कारण लोगों को परिशानी का सामना करना पड़ा इसके उपरांथ काफी देर बाद पुलिस ने आकर एम्बुलेंस वगारी को सड़क से हटाया गनीमत ये रही कि हादसे में कोई हताहत नहीं हुआ वहीं पुलिस का कहना है कि दो वाहनों में आपस में टकर हो गई है जांच की जा रही है जो भी दोशी होगा उसके खिलाफ कारवाई की जाएगी बताते चले कि करनाल के सेक्टर छे हाईवे पर एक एम्बुलेंस और कार में टकर हो गई हाचसे में कार का अगला हिस्सा शती ग्रस्थ हो गया बताए तो ये भी जा रहा है कि एम्बुलेंस ने रोंग साइट से आते हुए अमरिच सर से दिल्ली जा रही कार को चकर मार दी जिसमें कार शती ग्रस्थ हो गई हलाकि इस दुर घटना से किसी के हताहत होने की ख़बर नहीं है इसका निए निए डाल रहा है लेकिन भूसरों के जान खत्रे में डाल रहा है आप अपन गारी थी अे गारी ती यह चिदा से आरे थी यह घरी वाल रहे आदा पिल्यूसर्ण दे आरे थी यह जो जे बालविया है आपने के लिए बैल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें बीद बैल